SSC gd की भर्ती का जो लोग वेट कर रहे थे उनको पहले से पता था कि फॉर्म तो हमारे नवंबर में आ ही जाएंगे, बट एक और बड़ी न्यूज आप लोगों के लिए आ गई है, वो है SSC gd की एग्जाम डेट। अभी अभी एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पर एक नोटिस आया है जिसमें आपकी दिल्ली पुलिस की जो डेट्स हैं उनको तो बताया गया ही है, साथ में आपके SSC gd के भी डेट्स को डिक्लेयर कर दिया गया है। मोटा मोटा चार महीने आज आज से आपके पास हैं और साथ में इन चार महीने को आप कैसे यूटिलाइज करें, कैसे आप तैयारी करें, मैं अपने अनुभव के साथ आपको बता रहा हूं। यदि आप चार महीने जिस तरह मैं बता रहा हूं उस तरह एक बार तैयारी को शुरू करके आगे बढ़ाते हैं तो निश्चित रूप से आपका सिलेक्शन होगा। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? ram ji ki pathshala में आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही बढ़िया ढंग से चल रही होगी। नहीं चल रही होगी तो उसको चला लीजिए क्योंकि अब समय बहुत कम है। तो पहले सबसे पहले यहां पर देखिए, ये नोटिस अभी अभी आपका ऑफिशियल वेबसाइट पर आया है जिसमें लिखा है the commission has decided to conduct following examinations as per the given schedule. यानी कि ये जो शेड्यूल आपको दे दिया गया है, पहले नंबर पर आपका क्या है, constable male female in Delhi police. इसका जो पेपर है वो चौदह तारीख को आपका शुरू हो जाएगा। कब शुरू हो जाएगा आपका? चौदह नवंबर, चौदह नवंबर से शुरू हो जाएगा और एक दो तीन है ना, चौदह से लेकर तीस तक आपका पेपर चलेगा। उसके बाद एक दो तीन दिसंबर तक चलेगा। ये प्री डिसाइडेड है। बट जो मोस्ट इंपोर्टेंट बात है, हमारे काम की बात है, वो है constable GD in CSF, CAPF, CSSF, rifleman GD, Assam rifle, ये वो। तो आपका जो पेपर है वो आपका बीस फरवरी से चालू हो जाएगा। कब से? बीस फरवरी से आपका चालू हो जाएगा। मोटा मोटा अगर आप टाइम लगाएं तो लगभग आपके पास ठीक चार महीने का समय आपसे शेष है। बीस फरवरी को आपका पेपर चालू हो जाएगा और बारह मार्च को आपका लास्ट पेपर होगा। The candidate are advised to visit the website of the commission at regular intervals for further updates. तो आप लोगों के पास अब आपको इतना समझ में आ गया होगा कि चार महीने का समय है, तो इन चार महीनों को आप कैसे करेंगे, इन चार महीनों को आप कैसे करेंगे, गंभीरता से देखिए। सबसे पहले मुंह बंद करके तैयारी को शुरू नहीं कर देना है। सबसे पहले आप यदि पहली बार में सिलेक्शन चाहते हो तो आपको क्या काम करना है, सबसे पहले अपने सिलेबस को देख लेना है। और सिलेबस को देखना ही नहीं है, सिलेबस को निकाल करके पेस्ट कर लेना है। सिलेबस को निकाल करके पेस्ट कर लेना है जहां पे आप पढ़ते हो, चाहे टेबल है, चाहे दीवार है, चाहे धरती है, जिसके पास जो भी दीवार है वहां पर इसको चिपका लेना है और अच्छे से सिलेबस को मेंटेन करना है। साथ में आपको क्या काम करना है, आपको प्रीवियस ईयर पेपर जो हुए हैं उनका विश्लेषण करना है, उनका विश्लेषण करना है सब्जेक्ट वाइज। कैसे?
सब्जेक्ट वाइज आपको उनका विश्लेषण करना है। सब्जेक्ट वाइज आप चलेंगे तो आपको विश्लेषण करने पे पता लग जाएगा कि पेपर का लेवल क्या है, क्वेश्चंस का लेवल क्या है और आपको कहां तक पढ़ना है, यह आपको पता लग जाएगा। तीसरी बात है, इसको करने के बाद आप अपने सोर्सेज डिसाइड करिए, ठीक है। आपको पेड बैचेस से पढ़ना है, आपको फ्री बैचेस से पढ़ना है, आपको सेल्फ स्टडी से पढ़ना है, आपको ऑनलाइन पढ़ना है, आपको ऑफलाइन पढ़ना है, है ना, आपको किन बुक से पढ़ना है, ठीक है। अंधानुकरण बिल्कुल नहीं करिए, जो बिल्कुल सही बात है उसी के अकॉर्डिंग आप चीजों को लेकर के चलिए, ठीक है। बात समझ में आई? तो ये आपको सोर्सेज डिसाइड करना है, सोर्सेज डिसाइड करके आप उसके बाद पढ़ाई में लग जाइए। देखो, इन सारी ही चीजों में मैं आपकी बहुत अच्छे से मदद करूंगा, सिलेबस को भी मैं आपको एनालाइज करूंगा, टॉपिक वाइज सिलेबस एनालाइज आपके लिए कर दूंगा, प्रीवियस ईयर पेपर का एनालिसिस मैं आपके लिए कर दूंगा, आपको खुद भी करना है मैं भी कर दूंगा, साथ में सोर्सेज भी आपको बताऊंगा। और आपको मैं बताऊं, इसमें आपका जीएस वाला पोर्शन और इसमें आपका हिंदी वाला पोर्शन, हिंदी में आप मुझसे पढ़ के देखिए दोस्तों, 25 में से 25 ना आ गए तो मुझे आप बताना, 25 में से 25 ना आपको पेपर में दिला दिए तो मुझे बताना, और जीएस में मैक्सिमम आपको स्कोर मैं करा दूंगा। आप आनंद से यहीं पर पढ़ते रहिए, आपको पूरा पूरा मजा देखने के लिए जीडी में मिलेगा और निश्चित आपका सिलेक्शन होगा। तो इस तरह से फॉलो करिए, निश्चित आपका सिलेक्शन होगा। आप देख रहे थे ram ji ki pathshala, मैं हूं राम भारद्वाज। जय हिंद, जय भारत।